नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। mahavidya की श्रृंखला में अभी तक हमने जाना है कि mahavidya की उपासना क्यों करनी चाहिए, उसके फल क्या होते हैं। फिर हमने जाना है कि mahavidya की जो ये सृजनात्मक शक्ति है ये किस प्रकार कार्य करती है, अर्थात अहम क्या होता है, इदम क्या होता है, शिव और शक्ति क्या है, यहाँ से किस प्रकार संपूर्ण सृष्टि बनती है। परंतु आज और आज के बाद के जितने भी वीडियोस mahavidya पर आएंगे उसमें हम जो 10 महाविद्याएं हैं, अर्थात जिनमें काली आती हैं, षोडशी आती हैं, बगलामुखी आती हैं और कमला आती है, इस तरह की जो महाविद्याएं हैं इनके बारे में हम अब और अधिक विस्तृत रूप से जानेंगे। आज का जो वीडियो है ये बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इसमें मैं एक दृष्टता करने जा रहा हूं और वो ये है कि जो ये विषय है जो इतना गूढ़ है इसे मैं सरलतम तरीके से आपको बताने जा रहा हूं। अर्थात मैं एक भौतिक विषय को लेकर के इस ब्रह्मांड के ज्ञान को कुछ बातों में समझाने की चेष्टा करूंगा। इस धृष्टता के लिए आप मुझे पहले से क्षमा करिए, परंतु समझना आवश्यक है कि महाविद्याएं जो हैं ये कितनी सूक्ष्म हैं और कितनी गूढ़ हैं, अर्थात कितनी सटल हैं और कितनी रहस्यमयी है, परंतु ये हर जगह व्याप्त है। अब प्रश्न यहाँ पर यह आता है कि महाविद्याओं के बारे में हमें जानना क्यों है। यदि मुझे माँ काली की साधना करनी है, maa tara की साधना करनी है, षोडशी की उपासना करनी है, तो क्या इनके मंत्र ही जानना काफ़ी नहीं है? नहीं। उसका कारण यह है कि तंत्रों में भी ये कहा गया है कि जो पूरी सृष्टि बनी है ये भाव से बनी है। भाव जो है वो बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है मंत्रों को पढ़ने में, मंत्रों के उच्चारण में। किस भाव से आप मंत्रों का जाप कर रहे हैं उसी से आपके सभी कार्य बनते हैं। तंत्र में भी कहा गया है कि ध्यान, धारणा और समाधि, ये तीन बहुत ही आवश्यक वस्तुएं हैं किसी भी मंत्र के सिद्धि के लिए। ध्यान, धारणा, धारणा के अंदर स्वरूप आता है, इसमें ही भाव भी आता है, और इसी कारण ये वीडियो और आने वाले जितने भी वीडियोस हैं ये सभी बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी देता हूं, बहुत अधिक इंटरेस्टिंग है, इसे ध्यान से सुनिएगा। हमें ये अक्सर, क्योंकि हम जब पुराण पढ़ते हैं या हम जब भी कोई और ग्रंथ पढ़ते हैं तो एक धारणा हमारे मन में है कि पहले सृजन हुआ, सृष्टि का पहले सृजन हुआ, फिर बाद में उसका संचालन होता है और अंत में प्रलय आती है। यानी कि प्रलय को हम अंत से जोड़ करके देखते हैं। परंतु जब आप तंत्र शास्त्र पढ़ते हैं, जब आप mahavidya को और अधिक समझते हैं, जब आप शिव और शक्ति को समझते हैं, तब आपको ये बात पता चलती है कि जो प्रलय है ये तो सृजन से पहले की स्थिति है। प्रलय जो है यही प्रथम अवस्था है। किस प्रकार से इसे हम समझ सकते हैं? जो युग होते हैं उनके नामों के साथ। हमें पता है कि जो युग हैं वो सतयुग सबसे पहले आता है, यानी कृतयुग जो है वो सबसे पहले आता है, फिर त्रेता, फिर द्वापर और अंत में आता है कलयुग। परंतु यदि सतयुग, कृतयुग प्रथम युग है तो फिर त्रेता युग दूसरा कैसे हुआ, द्वापर युग तीसरा कैसे हो गया? ये तो उल्टी बात हो गई ना। द्वापर को पहले होना चाहिए था त्रेता से और त्रेता को द्वापर के बाद में होना चाहिए था। परंतु जब आप इसे जो सृष्टि करता है उनकी ओर से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि पहले प्रलय आई। प्रलय के आने से जितने भी तत्व हैं वे बने। प्रलय का अर्थ हो गया जो जैसे एटम है, एटम को जब आपने ब्रेक कर दिया, तोड़ दिया, जिसे एटम बॉम्ब बनता है, तो जो एक एटम है उसमें आपने प्रलय जब आपने जब आप लेकर के आए, जिसके कारण ही संपूर्ण ब्रह्मांड का सृजन हुआ। तो ये आपका प्रथम स्टेज है। यहां से जब सृजन हुआ तब आप देखेंगे इसी कारण से द्वापर, फिर त्रेता, फिर कृत। यानी कि हम कलयुग में हम अंत की ओर नहीं जा रहे हैं, हम कलयुग में प्रथमा की ओर जा रहे हैं, प्रथम की ओर जा रहे हैं। फिर यहां से ही एक और सृष्टि का सृजन होगा। यह विषय थोड़ा और गूढ़ है, इसे हम बाद में समझेंगे, परंतु यहां पर ध्यान देने वाली बात और याद रखने वाली बात यह है कि प्रलय जो है ये अंत नहीं है, प्रलय सृजन की पहली अवस्था है। महाविद्याओं में जो 10 का आंकड़ा है उस पर हमने वीडियो किया है, जो आपको इस वीडियो के एंड कार्ड में दिख जाएगा या फिर ऊपर की ओर जो आपको एक आई बटन आता है उसमें आपको इसका लिंक मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसे डाल दूंगा। परंतु समझने वाली बात यह है कि जो अंक हैं, जिन्हें हम कहते हैं ब्रह्म संख्या या फिर जो ब्रह्म अंक हैं, वो शून्य से आरंभ होकर के 9 तक पहुंचते हैं। दसवां जो है ये पूर्णता का प्रतीक है, अर्थात जो महाविद्याएं हैं ये 9 तक ही हैं, परंतु ये आरंभ होती हैं शून्य से। शून्य ही पूर्ण है, और जब ये 9 के बाद में 10 तक पहुंचती हैं तब ये पूर्णता का संकेत देती हैं। परंतु जब हम इसको क्रम संख्या में देखते हैं तब ये 1 से आरंभ होकर के 10 तक पहुंचती हैं। इस बारे में कहीं से भी कुछ संदेह हमारे मन में नहीं होना चाहिए।
पहली वे mahavidya जो आती है वो है काली। ये जो काली हैं ये दुर्गा सप्तशती में जो काली उत्पन्न होती हैं उनसे अलग हैं, अर्थात ये काल रात्रि से अलग हैं। इनकी जो आइकॉनोग्राफी है, इनका जो रूप है, रंग है, वो सिमिलर है, परंतु जो इनका व्यापक रूप है, जो इनकी व्यापकता है, उसमें महाकाली जो काली दुर्गा सप्तशती में आती है उनसे अलग है। इन्हें प्रथमा कहा जाता है, इन्हें आद्या शक्ति कहा जाता है। हम सभी महाविद्याओं को उनके जो Bhairav हैं उनके साथ में समझेंगे तो हमें और अधिक सरलता के साथ में सभी महाविद्याएं समझ में आएंगी। महाकाली के जो Bhairav हैं उनका नाम है महाकाल। ये समयातीत हैं, जब समय भी नहीं था तब ये थे, और ये अपनी शक्ति के साथ में, स्थिति के साथ में ये वहां पर जहां पर जिसे हम समझ नहीं सकते, जिसे हम देख नहीं सकते हैं, वहां पर ये बैठे हुए थे। ये हर ओर बस थे, परंतु कुछ भी स्पंदन नहीं हो रहा था। काली और शिव, यही स्थिति थी संपूर्ण सृष्टि के सृजन से पहले की। काली के बाद आती हैं tara. tara जो हैं इन्हें कहा जाता है कि ये ज्ञान स्वरूपा हैं, अर्थात संपूर्ण विश्व में, संपूर्ण ब्रह्मांड में जो ज्ञान है यही tara है। tara के जो Bhairav हैं वो हैं अक्षोभ्य Bhairav. अब अक्षोभ्य नाम से हमें क्या समझ में आता है? क्षोभ, अर्थात ये वो हैं जो जितने भी पाप हैं, जितना भी दुख है, ये सभी को अपने अंदर समाहित कर लेते हैं। कथाओं के हिसाब से ये वो हैं जिन्होंने हलाहल जो विष हुआ था, जो समुद्र मंथन के समय उत्पन्न हुआ था, उसे धारण कर लिया था। सभी प्रकार के पाप, सभी प्रकार के दुख, उदासी, सब कुछ ये अपने अंदर ग्रहण कर लेते हैं, फिर भी इनको क्षोभ नहीं होता है। इसी कारण ये अक्षोभ्य Bhairav है। और जो उनकी शक्ति हैं वे हैं tara. tara के बाद तीसरे क्रम में जो आती हैं वे हैं षोडशी। इन्हें ही ललिता भी कहा जाता है। और जो षोडशी के Bhairav हैं वे हैं कामेश्वर Bhairav. अब यहां से समझ सकते हैं कि कामेश्वर जो है इन्हीं से ही संपूर्ण सृष्टि जो है वो चलायमान है। काम का अर्थ यहां पर हम जो भौतिक रूप में समझा जाता है वो नहीं समझें। काम जो है ये दैविक रूप है। काम जो है ये आध्यात्मिक जगत में इच्छा का संकेत है।
और इसी कारण षोडशी के जो Bhairav हैं वे कामेश्वर Bhairav हैं। फिर षोडशी के बाद आती हैं bhubaneswari. ये तीनों भुवनों की अधिष्ठात्री देवी हैं। तीनों भुवन जो हैं ये इन्हीं से ही चलते हैं, स्वर्ग, पृथ्वी और नर्क, ये तीनों ही इन्हीं से ही चलते हैं, चलायमान हैं। जो इनके Bhairav हैं वे हैं त्रयंबक Bhairav. इसके बाद यानी इन mahavidya के बाद जो आती हैं देवी वो हैं भैरवी। त्रिपुर भैरवी भी इनको कहा जाता है। कुछ तंत्रों में पांचवें स्थान पर छिन्नमस्ता को रखा गया है, परंतु अधिकतम आगम शास्त्रों में पांचवें स्थान पर आती हैं भैरवी। भैरवी ये कुंडलिनी शक्ति से इनका बहुत ही गहरा संबंध है। भैरवी के जो Bhairav हैं वे हैं दक्षिणामूर्ति Bhairav. दक्षिणामूर्ति के कई अर्थ आते हैं। जो महानिर्वाण तंत्र में कहा गया है कि ये दक्षिणमुखी हैं। दक्षिण हम मानकर चलते हैं कि ये मृत्यु की दिशा है। दक्षिणमूर्ति Bhairav वहाँ पर मृत्यु को रोक करके स्थित हैं, अर्थात जो इनके साधक हैं उन्हें मृत्यु छू नहीं सकती है। अब यहाँ पर मृत्यु का भी तात्पर्य ये शारीरिक मृत्यु के साथ में नहीं है। इनकी शक्ति है भैरवी। भैरवी के बाद आती है छिन्नमस्ता। छिन्नमस्ता के Bhairav हैं क्रोध Bhairav. ये क्रोध Bhairav का जो एक, जो इसका तात्पर्य है वे हम समझेंगे कुछ ही समय बाद, जब मैं आपको एक भौतिक एग्जाम्पल के साथ में इन सभी महाविद्याओं के बारे में और अधिक गहराई से बताऊंगा। फिर छिन्नमस्ता के बाद आती हैं धूमावती। ये विधवा स्वरूपा हैं, इनको अलक्ष्मी भी कहा जाता है और इसी कारण क्योंकि ये अलक्ष्मी हैं इनके कोई Bhairav नहीं है। फिर आती हैं बगलामुखी। बगलामुखी आज के समय में बहुत ही प्रचलित देवी हैं। बगलामुखी के Bhairav हो गए हैं मृत्युंजय Bhairav. मृत्युंजय Bhairav से हम समझ सकते हैं कि ये किसी भी प्रकार के जो, अ, शत्रु होते हैं या फिर ये मन के जितने भी विकार हैं उन पर जीत आप जब, अ, चाहें, जब आपकी इच्छा हो, उसी के लिए मृत्युंजय Bhairav कार्यरत होते हैं और उनकी शक्ति हो गई है बगलामुखी। बगलामुखी के बाद आती हैं मातंगी। इनके Bhairav हैं मतंग Bhairav. मतंग का अर्थ हो गया है कि अपनी ही मस्ती में रहने वाले, अपनी धुन में रहने वाले। बहुत ही प्रचंड देवी है मातंगी। मातंगी के बाद में अंत में आती हैं कमला। कमला, इन्हें हम तांत्रिक लक्ष्मी के रूप में भी जानते हैं। चूंकि ये तांत्रिक लक्ष्मी है, चूंकि ये कमला है, इनके जो Bhairav हैं वे हैं नारायण।
अब यहाँ पर जो Bhairav हैं और जो भैरवी हैं, अर्थात जो जितनी भी महाविद्याएं हैं, इनको हम समझते हैं एक छोटे से भौतिक एग्जाम्पल के साथ में। आप तब समझ पाएंगे कि जो शक्तियां हैं ये किस प्रकार से कार्यरत हैं। और जब मैं आपको ये एग्जाम्पल छोटे से रूप में समझाऊंगा, हम इसे एक्स्ट्रापोलेट अर्थात हम इसे बहुत ही व्यापक रूप के साथ में ब्रह्मांड के सृजन के साथ में जोड़ करके देखेंगे, तब हमें इसकी व्यापकता के बारे में समझ में आएगा।